तो गाइस आज है संडे और आपके लिए मैं लाया हूँ Sunday Facts Series का एक नया एपिसोड, जहाँ पे मैं आपके साथ चार अननोन और वैल्यूएबल फैक्ट शेयर करूंगा जो कि आपके दिमाग को ना हिला कर रख देगा। ओके, तो बिना देरी किए आइए इस एपिसोड को शुरू करते हैं। गाइस तो हमेशा की तरह मैं आपके लिए चार अननोन और वैल्यूएबल फैक्ट्स लाया हूँ और ये चार फैक्ट्स इतने अमेजिंग है ना कि आपको पहले फैक्ट से ही पता चल जाएगा कि कितने amazing facts है। तो बिना देरी के आइए इस podcast एपिसोड को शुरू करते हैं। जो पहला फैक्ट है वो है कि क्या आपको पता है सचिन तेंदुलकर ने अपनी पहली इंटरनेशनल ओडीआई सेंचुरी अपने सेवेंटी नाइन्थ ओडीआई मैच में लगाई थी। Seventy ninth, okay, seventy ninth ODI match में लगाई थी इन 1994 अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। ओके, तो देखिए सेवेंटी नाइन्थ ओडीआई मैच में लगाई थी और उसके पहले सचिन तेंदुलकर ने पाँच साल ओडीआई क्रिकेट खेल ली थी। ओके, मतलब आप कह सकते हैं कि पाँच साल में उन्होंने एक भी इंटरनेशनल सेंचुरी नहीं लगाई थी। उन्होंने अपने सेवेंटी नाइन्थ ओडीआई मैच में अपनी पहली ओडीआई सेंचुरी लगाई थी। ओके, तो सचिन तेंदुलकर, जिन्हें अगर मैं सेंचुरी का बादशाह कहूँ तो गलत नहीं होगा, उन्होंने अपनी पहली ओडीआई सेंचुरी लगाई थी सेवेंटी नाइन्थ ओडीआई मैच में, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात है। ओके, अब जो दूसरा फैक्ट है वो आपको एकदम सरप्राइज कर देगा और वो है कि अभी आप देखते हैं ना कि एक ओवर में छः बॉल्स होते थे। क्या आपको पता है 1889 के पहले एक ओवर में छः नहीं चार बॉल्स हुआ करते थे। चार बॉल्स, ओके, सिर्फ चार बॉल्स होते थे एक ओवर में। ओके, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग फैक्ट है। ये 99% क्रिकेट फैंस को नहीं पता। और पता है ऐसा क्यों हुआ करता था? देखिए, जब क्रिकेट नया नया बना था ना तो वहाँ पे मतलब ओवर्स को लेकर कोई ऐसा रूल बना नहीं था कि एक ओवर में इतने बॉल्स होंगे। ओके, तो 1889 के बाद में बहुत सारे देश अपने ही मतलब अनुसार एक ओवर्स में कभी आठ बॉल्स खिलाते थे, कभी छः बॉल्स खिलाते थे, कभी सात बॉल्स खिलाते थे, कभी आ, दो बॉल्स खिलाते थे। तो ऐसा होता था, राइट, क्योंकि ओवर्स को लेकर कोई ऐसा रूल था नहीं, फिक्स्ड रूल था नहीं। ओके, तो कैप्टन अपने अनुसार ऐसे बॉल्स खिलाते थे। लेकिन ये फैक्ट एकदम कमाल का है कि 1889 के पहले एक ओवर में छः बॉल्स नहीं चार बॉल्स हुआ करती थी। ओके, तो ये था दूसरा फैक्ट। अब जो तीसरा फैक्ट है वो मतलब आप कह सकते हैं बहुत ही अमेजिंग फैक्ट है और इसने मुझे भी एकदम शॉक कर दिया। और वो है कि जियो फैलोट नाम के एक प्लेयर थे न्यूजीलैंड के, उन्होंने 77 बॉल्स खेलकर एक डक स्कोर किया था। ओके, मतलब 77 बॉल्स उन्होंने खेली थी और 78 बॉल पे वो आउट हो गए थे। ओके, अब ये तो नहीं पता कि वो मैच सेविंग इनिंग्स थी या फिर मैच लूजिंग इनिंग्स, लेकिन ये फैक्ट बहुत ही फनी है। ओके, फनी मतलब आप कह सकते हैं कि 77 बॉल्स उन्होंने खेले थे और 77 बॉल्स खेलने के बाद उन्होंने डक स्कोर किया था। ओके, तो अगर मैच सेविंग इनिंग्स है तो मतलब बहुत ही अच्छी इनिंग्स मानी जाएगी वो, लेकिन अगर एक मैच लूजिंग इनिंग्स है तो वो इनिंग्स मतलब बहुत ही फनी बन जाती है, राइट। तो ये था तीसरा फैक्ट। जो चौथा फैक्ट है वो मतलब और भी सबसे ज़्यादा अमेजिंग फैक्ट है और वो है कि जेसन गिलेस्पी नाम के एक प्लेयर थे ऑस्ट्रेलिया के, उन्होंने 201 रन स्कोर किया था। ओके, और not out run, okay, 201 not out run.
और उन्होंने ये run as a night watchman score किया था, एज अ नाइट वॉचमैन, जो कि एक कमाल की बात है। ओके, और टिल डेट वो एक लौती डबल सेंचुरी है जो कि एक नाइट वॉचमैन के बल्ले से आई थी। ओके, तो एज अ नाइट वॉचमैन आप आते हो और 201 not out run score करके आप वापस जाते हो, एक बहुत ही बड़ी इनिंग्स है। ओके, तो ये थे चार facts. आई होप कि आपको ये चार facts अमेजिंग लगे होंगे, पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो अगर पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं आप जिस भी प्लेटफॉर्म पे भी सुन रहे हैं। आपसे मुलाकात होगी और एक अमेजिंग podcast एपिसोड में, क्योंकि दिल में क्रिकेट इसलिए Dil Hai Cricket. धन्यवाद।